हेलो फ्रेंड्स केसे हो आपあसा है के बहुत बढ़ dibuj बना के बता बना के बता है आपको किस मकार बना आ आते हैं इसमें हम दोस्तों आपको यह हमारी सब्मर्सिवल मोटर यह साढ़े साहथ एच्पी की तो इसमें हम आपको एक एक रबर के बुच्छ डालेंगे और एक मेटल के डालेंगे उसकी साइज यहं को किस प्रकार बना जाती है उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करे और किस तरह से हमको साइज बनाना होती है वह भी हम आपको बताएंगे दोस्तो इसमें तो देखिए दोस्तो हमने पहले तो यह रोटर सबसे पहले थुरू कर लिया है थुरू करने का वीडियो आल लेडी हमारे चैनल पर बना हुआ है दोस्तो आप चाहे तो वहां पर देख स और दोस्तो और इस तरह से हमीfeed इस संस दालेंगे और इसप्रकार दोस्तो इसमें हम तो रबर और मेटल बनाए गेंगे तो में भेन की साइज मेन फरकते हों छब्रकार, कि हमारी रबर की जो साइज रहती है रबर के बूच की उसकी थोड़ी ढीली साइज आती है दोस्तों और मेटल की जो रहती है वो थोड़ी उससे साइज में फरक रहता है दोस्तो उसकी तो रबर की यह जो हम डालने अभी 35-45 के बुझ डालने इसमें दोस्तो तो दोस्तो यह हम 35 की साइज के बुझ बनाएंगे इस पर तो इसमें क्या रहता है दोस्तो हमारी जब इसमें रबर की जो साइज रहती है वो थोड़ी यह रहती है दोस्तो क्योंकि हम जब 35 बनाएंगे टो स्थो आपको बला को है या तो आप साइई ले ले लिजिए गर 35 35 की आप साइज बना रहे हो तो उसमें आप पोने 36 की सम्तिंग साइज लीजिए दोस्तों क्योंकि इतना हमारा भूश ढिला आता है और मेटल का जो रहता वह 35 की साइज है अगर तो 35 की ही वर्नियर पर हमको साइज बनाना है तो देले दोस्तों हम आपको इसमें बताते हैं औ दोनों बूश चल रहे हैं दोस्तों तो हम केसे पता लगाएंगे कि हमको कहां पर कितनी दूरी पर कौन सी साइज बनाना क्योंकि हमारी इसमें दो साइज बनेगी तो देखें दोस्तों इसमें क्या होता है यह देखें हमारे बूश के निसान बने हुए है इस तरह से यहां पर हमारे बूच चल रहे हैं दोस्तों यहां पर हमारा एक बूच चल रहा है और एक बूच यहां से यहां तक चल रहा है और यह जो बीच में दिख रहा है हमको यह खाली जगा है दोस्तों हमारी तो हमको सबसे पहले क्या करना दोस्तों यहां पर बीच में सेंटर में कट ले तो सबसे पहले यह काम करना है हमको तो चलिए हम बना के दिखाते हैं आपको थोड़ी सी इसमें कि किस परकार से हमको कट लगाना है बीच में और फिर आपको साइज बना के दिखाएंगे इसकी दुस्तों थूझुट यूट बने रहे हमारा वीडियो पसंद आए तो जाए-जाए लयक कीजिए जाए-जए कीजिए और हमारे चैनल पर नहे हो तो सब्सक्राइब कर दिये और साथ में ऐल आइकन को बहुन पर प्रेश कर दिये ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकिशन आपको मिलते रहे दोस्तों तो चलिए सुरू करते हैं कर दो तो देखे दोस्तों इस तरह से हमने बीच में यहां पर कट लगा लिए ताकि हमको इससे पता चल सके यहां से यहां तक हमारी रबर के जढ़नें बूच की साहिज अबला के क्योंकि साइज में थोड़ा ठीक उधिपरेंश रहींगा दोस्तों आपको यहिए पहले रिवी बता दिया दूस्तों में परकूर हमकों इस साइट में भी करड़ा लिएंप और पहूं को भिड़ा लगा लेता हूं यह देखें दोस्तों इस तरह से हमने दोनों साइट में साइजे बना ली है अब हम यहां से कट तो हम यहां से लगाएंगे पूरी दोस्तों पर पहले साइज हमको यहां की बनाना है तो यहां से हमको कट लगाना स्टार्ट करना है और यहां पर साइज बनाना हमको रबर गी और यहां पर बनाएंगे मेटल गी तो देखिए दोस्तो यहाने इस प्रकास पर साइज बना लिए यह आपको को दिक्राणा होगा दोस्तो कि हमने ये INCe 35 से फोड़ा उपर लिया है मतलब कि हमने सा भर अब जिस शाइज लीए दोस्तों इसकी ठीक है इस शापने को वरणियर से सालीज वाना यह देखिए यह मरा वर्नियर भी इसमें नहीं आरा है यह वर्नियर आशी वणे की आना चीस है मैं har cel language को चले मिना फारा फ़ कि अरत कि अब को थोड़ी स्पट लगा के दोस्तों इस तरह से साइज बना देना है वर्नियर से साइज नाप लेना है कि अब बना देना है वर्नियर फ़्नियर साइज कैसा वर्नियर से साइज कर दया देना है के दोस्तो इस तरह से कट मारने के बाद में पूछ की साईज के character की साइज बन्चुकी है दोस्तों तो इस cut से हैं तक हमने रवर के साइज बना लिएonda यहां पर मेतल की says बनाइए उसके लिए दोस्तों हमको score डाउन करना पड़ेगा यहांसे यहां तक हम अब proper की 35 तो चलिए वह भी बनाते हैं यह देखें दोस्तो हमने वर्नियर पर भी 35 की साइज बना लीए और आप हमको यहां पर 35 की साइज बनाना धोस्तों देखिए अभी हमारा वर्नियर इसमें नहीं बेड आ रहा है यह देखिए तो हमको थोड़ा डाउन करना पड़ेगा तो आप कमना लिध को ड़ा जाय। कर दोकित हुआ को married कि यो पोल्वा मंध्ट प्रवस्तारी प्रवस्ताराँ यह देखें दोस्तों यह वर्नियर से हमने इस तरह से साइज बनाई थी यह देखिए यहां से यहां तक हमारी साइज बन गई है और यह हमारा मेटल का बूची है देखिए यह हमारे 35 की साइज है दोस्तों तो इस तरह से हमको दोनों साइट में अलग-अलग साइज बनानी है यहाँ पर हमने रवर की बना दी और यहाँ पर मेटल की बना दी तो यह क्या है हमको मेटल की ठोड़ी डाउन करना होती है दोस्तों बिशन 되면 प्रोसेस रहे साइज बनाना है तो हमको यहां पर दोस्तों रबर का साइज बना लेना है और यहां पर मेटल का साइज बना लेना है तो चलिए हम तोड़ा वीडियो को स्किप करेंगे और यहां की भी साइज बनाके और फिर आपको बताते हैं प्योला मरे व्होंते हैं कि यह देखें दोस्तों यह कुछ इस तरह से हमारा यह रवर की साइज बन गई है अब यहां पर हम मेटल की साइज भी बना देंगे दोस्तों यह देखें यह भी हमार इसकी मेटल वाले की साइज बन गई है इस तरह से यह देखें हमारा बुच यह इस तरह से बढ़े तरीके से इसमें आ रहा है तो देखें आपको वता दे हम थोड़ा सा इतना डिफ्रेंस देखिए यहां पर मेटल का बुच आ रहाँ है इस कट पे और इहां पर आगे नहीं जा रहा है मतलब इतना आप डाउन रहता है इसमें दोस्तोlla नरा तो इसका कभी भी ऐता है तो अपशा रहता है प्रफिक sä度ट छे इसलिए डालना है सरो 是 Bu ज्यादा रहती है हमारे मेटल के बूच से रबर की बूच सर्विस ज्यादा रहती है दोस्तों तो आप कभी भी सबमर्सिवल मोटर के बूच बनाए तो आप एक रबर एक एक दोनों साइट में एक रबर का एक मेटल का एक रबर का एक मेटल का इस तरह से डाले तो आपके ब प्रेज़ बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी दोस्तों इसको निकाल लेते हैं इसको हमारी सारी साइजे बन गई है इस तरह से और हम आपको दिखाते हैं बूच की हमारे बूच इसमें डाल के देखें रबर का बूच तो हमारा कुछ इस तरह से इसमें डाला हुआ है और यह हमारा मेटल का बूच है इसको भी हम आपको डाल के दिखाते हैं देखें यह इस तरह से हमारा जब मेटल का बुझ भी इस साइट पर आ गया अब आपको इस साइट में भी दिखाते हैं हमारा यह देखें यह हमारा रबर का बुझ की साइज हो गई और यह हमारे तो इस तरह से दोस्तों हमारी साइज बनती है अगर अगर बुझ रबर के यहाँ पर आप चड़ारा चाहोगे तो यह नहीं जाएगा तो इतने इतना डिफ्रेंस देता है दोनों सेम सई एक की साइज के बुझ है दोस्तों यह भी मेटल का भी 35-45-45-45 का है साड़े 35-45-45 का मेटल का भुझ है दोस्तों और रबर का भी 35-45-40 का है पर इसमें साइज में डिफ्रेंस आती है दोस्तों रबर और मेटल में आती है तो देखें दोस्तों इस तरह से हमको Submercible Motor के बूज बनाया जाते है और rubber के बूज बनाने के लिए आपको इस तरह से बनाना होते हैं दोस्तों तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू फोर वोचिंग माई वीडियो